इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Olamin B से tablet में दो दवाएं मौझूद हैं, जो high blood pressure को नियंतरित करने में मदद करती हैं. Blood pressure को कम करने से भविश्य में hot attack या stroke होने के आपके जोखिम को कम करने में मदद मिलती है. Olamin B से tablet को खाली पेट या खाने के साथ लिया जा सकता है. डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसे रोज नियमित रूप से एक तै समय पर लेना बहतर होता है. डोग्ज आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी. अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं, तो भी इस दवा को लेते रहना आवश्यक है. आपके blood pressure को कम करके, यह आपके hot attack या stroke के जोखिम को कम करती है. इसलिए इसे लेना तब तक बंद न करें जब तक कि आपका doctor ऐसा करने के लिए आपको नहीं कहता. आप active रहकर धूमडपान बंद कर और कम नमक व कम वसा वाला भोजन लेकर अपनी जीवन शेली में कुछ बदलाव करें. इससे दवा को बहतर तरीके से काम करने में मदद मिलती है. इस दवा के सबसे सामाने side effect में आपके टकने या पैर में सूजन यानि की इडिमा, नींद आना, चक्कर आना, सिर्दद, स्वाद में बदलाव, पेट खराब होना और थकान शामिल है. चुँकि इससे नींद आना और चक्कर आना हो सकता है, इसलिए जब तक यह पता नहीं चल जाए कि यह दवा आपको किस प्रकार प्रभावित करती है तब तक गाड़ी न चलाएं या मान से के कागरता की आवश्यक्ता वाला कोई काम न करें. अगर आप साइड इफेक्ट से परेशान है या इन में कोई सुधार होता दिखाई नहीं देता है तो अपने डॉक्टर से बात करें. इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किड्नी या लिवर से समबंधित कोई समस्या या बहुत अधिक डिहाइड्रेशन है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए. इस दवा का इस्तिमाल करते समय आपके बलड प्रेश की नियमित निग्रानी रखी जाएगी और आपके केड्नी फंक्शन की भी जाच करनी पर सकती है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.